हेलो गाइज, तो कैसे हो आप? I hope सबके सब बढ़िया होगे। और आज की वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं कि आप अपनी जो करंट लोकेशन है ना उसको कैसे स्पूफ कर सकते हो। जस्ट लाइक मैं अभी हरियाणा में हूँ और मेरा जो मतलब कि रेजिडेंस है इसको मैं स्पूफ करके कहीं और ले जा सकता हूँ। जस्ट लाइक मैं यहाँ पर मेरे कोई दूसरी लोकेशन डाल सकता हूँ, मान लो मैं यूपी की कोई लोकेशन शो कर सकता हूँ कि अभी मैं करंटली यूपी में हूँ, या फिर कोई भी मतलब कि अदर कंट्रीज में मैं शो कर सकता हूँ ईजिली। तो ये करना है ना बिल्कुल आसान है। आज का जो सॉफ्टवेयर यूज करने वाले हैं इसकी हेल्प से आप इसको बिल्कुल ईजिली कर सकते हो। और आपने कुछ साइंस फिक्शन मूवीज वगैरह में देखा हो कि जो मतलब हैकर है वो अपनी मतलब कि जो लाइव लोकेशन है उसको बाउंस करवाते हैं, मतलब कि डिफरेंट डिफरेंट लोकेशंस पे बाउंस होती है लोकेशन। तो वो सेम आप इस सॉफ्टवेयर में कर सकते हो, अपनी लोकेशन को बाउंस करवा सकते हो मल्टीपल मतलब कि लोकेशंस पे। तो वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो को लास्ट तक देखना और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए वीडियो कर लेते हैं स्टार्ट। सो अभी मैं है ना आपको मेरी लैपटॉप स्क्रीन के ऊपर ले जाता हूँ और इस वेबसाइट का लिंक है ना आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और साथ ही साथ पिन कमेंट में मिल जाएगा, आप वहां से इस वेबसाइट पे आ सकते हो। और यहाँ पर इस वेबसाइट पे आने के बाद यहाँ पर आपको है ना नीचे मतलब कि ऑप्शन दिख रहा है कि ये विंडोज़ के लिए अवेलेबल है, साथ ही साथ मैक के लिए भी अवेलेबल है और साथ ही साथ आप अपने डिफरेंट डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स एंड्रॉइड वगैरह के लिए भी इसको डाउनलोड कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं पहले अपने मतलब कि जो मैक है ना उसके अंदर इसको डाउनलोड कर लेता हूँ। उसके लिए यहाँ पर आपको फ्री ट्रायल का ऑप्शन देखने को मिलता है, फ्री ट्रायल के ऊपर आपको क्लिक कर देना है और जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको जो डाउनलोडिंग है ना वो स्टार्ट हो जाएगा। अगर मैं आपको यहाँ पर शो कर दूँ तो मेरी एक जिप फाइल है ना जो वो डाउनलोड हो चुकी है यहाँ पर। तो इस जिप फाइल को डायरेक्टली आपको एक्सट्रैक्ट करना है और एक्सट्रैक्ट करने के बाद आपको नॉर्मली मतलब कि जो फाइल है उसको इंस्टॉल होने देना है। उसके बाद जो आपका सॉफ्टवेयर है iMoveGo, ये आपके मतलब कि पीसी के अंदर इंस्टॉल हो जाएगा। जैसे आपका सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो जाएगा उसके बाद आपको कुछ ऐसी स्क्रीन देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर हम गेट स्टार्टेड पे क्लिक करते हैं और अब यहाँ पर है ना ये मांग रहा है कि आपको अपना iOS या फिर जो एंड्रॉइड डिवाइस है ना वो अपने लैपटॉप के साथ कनेक्ट करना है। तो यहाँ पर मैं अपना डिवाइस एक बार कनेक्ट कर लेता हूँ। तो जस्ट लाइक यहाँ पर है ना मैंने मेरा डिवाइस कनेक्ट कर लिया है और यहाँ पर आपको बेसिक इन्फॉर्मेशन दिखा रहा होगा, सॉफ्टवेयर इन्फो वगैरह, कि अगर आपका एंड्रॉइड सिक्स या सिक्स से ऊपर है तो यहाँ पर आपको मतलब कि यूएसबी ट्रांसफर ऑन करना है, जो कि हमने पहले कर लिया है। तो मैं इसको यहाँ पर करके यहाँ पर आपको डेवलपर ऑप्शन में मिल जाएगा यूएसबी टू गैदरिंग का ऑप्शन, तो वो आप यहाँ से कर लेना। हमने कंप्लीटली कर रखा है तो मैं इसको कट कर देता हूँ। देन उसके बाद हम ओके करते हैं। तो जैसे आपका डिवाइस की आप यूएसबी डिबगिंग की यहाँ पर परमिशन देते हो तो उसके बाद कुछ ऐसा ऑप्शन आपको देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक स्पेसिफिक आपका गेम मोड है, काफी सारे गेम्स होते हैं जहाँ पर लोकेशन बेस्ड होती है तो वो यहाँ पर आप यूज कर सकते हो, या फिर एक यूनिवर्सल मोड है। तो हम यूनिवर्सल मोड में आपको मैं ट्राई करके दिखाने वाला हूँ। तो यूनिवर्सल मोड पर आपको क्लिक करना है। अभी आपके डिवाइस से एक बार कनेक्ट हो रहा है तो मैं अपनी लाइव लोकेशन भी आपको दिखा दूंगा कि लाइव लोकेशन क्या है। उसके बाद यहाँ पर स्पूफ करके भी मैं आपको दिखा दूंगा। देन उसके बाद आपको एक चीज और करनी है डेवलपर ऑप्शन में। यहाँ पर है ना आपको एक मतलब कि मोक लोकेशन ऐप करके ऑप्शन मिलेगा डेवलपर ऑप्शन में, उसमें जाकर यहाँ पर आपको जीपीएस असिस्टेंट इनेबल कर देना है, जस्ट लाइक मैंने कर दिया है। जैसे ही यह स्टेप कंप्लीट कर ले तो यहाँ पर आपका मैप लोड हो जाएगा। जस्ट लाइक मैं यहाँ पर इसको स्किप कर देता हूँ एक बार। तो अभी मेरी करंट लोकेशन यहाँ पर आपको शो कर रही होगी, ये मेरी करंट लोकेशन है। मैं आपको अगर मैं जाके दिखा दूं मेरे मतलब कि डिवाइस के अंदर भी, तो यहाँ पर मेरी करंट लोकेशन आप देख सकते हो दोनों डिवाइसेस के अंदर मेरी सेम देखने को मिल रही है। अब यहाँ पर मैं चेंज करता हूँ मेरे लोकेशन को। जस्ट लाइक मैं यहाँ पर आपको ऊपर है ना लोकेशन डालने का ऑप्शन मिलता है। तो जस्ट लाइक मैंने आपकी बार मूव पे क्लिक किया तो हमारी जो लोकेशन है मूव हो चुकी है जयपुर पे। और यहाँ पर अगर आप मेरे मोबाइल डिवाइस में देखोगे तो मेरी जो लोकेशन है वो यहाँ से हट चुकी है और अगर मैं आपको मतलब कि थोड़ा जूम आउट करके दिखाऊं तो यहाँ पर अगर मैं मेरी लोकेशन दिखाऊं तो मेरी लोकेशन जा चुकी है जयपुर में। अभी आप देख सकते हो जयपुर मेरी लोकेशन यहाँ पर कंप्लीटली शो कर रहा है। सेम तरीके से मैं यहाँ पर है ना कोई दूसरा मतलब कि आपको लोकेशन सर्च करके दिखाता हूँ। अब हम कोई दूसरी सिटी यहाँ पर ट्राई कर लेते हैं, जस्ट लाइक मैं कोलकाता वेस्ट बंगाल कर लेता हूँ और यहाँ पर करने के बाद मैं मूव पे क्लिक करता हूँ। तो अभी देख सकते हो मेरी लोकेशन कोलकाता आ चुकी है और यहाँ से जयपुर से हमारी जो लोकेशन है वो हट चुकी है। अगर मैं अब आपको पूरा कंप्लीटली मैप जूम आउट करके दिखाऊं तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारी जो लोकेशन है वो कोलकाता वेस्ट बंगाल में जा चुकी है। तो ये आप ईजिली इस तरीके से लोकेशन को स्पूफ कर सकते हो। अब हमारा जो सेकंड है वो है जंप टेलीपोर्ट वाला मोड। तो यहाँ पर जस्ट लाइक मैं अभी कोलकाता में हूँ और मैं यहाँ पर इसको थोड़ा सा और साइड कर देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारे पास एक एरो आ चुकी है। अब मैं जैसे क्लिक करूँगा यहाँ पर मैं मूव करता हूँ तो हमारी जो लोकेशन है वो डायरेक्टली जंप कर जाएगी। अब जो लोकेशन है उसको मैं जंप करता हूँ थोड़ी दूर ताकि आपको समझ में भी आ जाए। जस्ट लाइक हमारी मोबाइल में अभी लोकेशन आप ये देख सकते हो। तो अभी मैंने इसको थोड़ा और मतलब कि इधर कर देता हूँ। जस्ट लाइक मैं यहाँ पर जाता हूँ, यहाँ पर हमने जंप कर दिया है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर मूव पे क्लिक करता हूँ तो हमारी लोकेशन मूव हो चुकी है। अब सेम आप मैप में देखोगे तो मैप में भी हमारी लोकेशन मूव करके ऊपर जा चुकी है और यहाँ पर आपको एंड कर देना है तो आपका जो रूट है वो कंप्लीटली एंड हो जाएगा। देन उसके बाद आपको सेकंड ऑप्शन मिलता है टू स्पॉट मोड। यहाँ पर भी आप मतलब कि दो स्पॉट्स पे जंप कर सकते हो, मतलब कि एक लोकेशन से दूसरी लोकेशन पे जंप कर सकते हो सिमिलर तरीके से। तीसरा है मल्टी स्पॉट मोड। यहाँ ये वाला बेटर है। अगर मैं आपको मैं बिल्कुल जूम इन मतलब जूम आउट करके दिखाऊँ तो हमारा कुछ ऐसा मैप है इंडिया का, ठीक है। तो यहाँ पर अभी करंटली हम यहाँ पर हैं और मैं अगर इधर आऊँ तो मैं यहाँ पर जैसे मैं कुछ तीन चार लोकेशंस मार्क कर देता हूँ, जस्ट लाइक यहाँ, यहाँ और यहाँ पर। तो ये पांच लोकेशन मैंने मार्क कर दिए। अब मैं यहाँ पर मूव पे डायरेक्टली क्लिक करता हूँ तो ये प्लान कर रहा है अभी रूट को और हमारी जो लोकेशन है उसको ये मूव करना स्टार्ट कर देगा। जस्ट लाइक मैं अभी अगर मैप को थोड़ा जूम आउट कर लिया मैंने मोबाइल में भी, यहाँ पर जो लोकेशन है वो इंस्टेंट मूव नहीं होगी, वो धीरे धीरे मूव होगी। जस्ट लाइक कोई कार वगैरह जब चलती है तो उसकी लोकेशन धीरे धीरे मूव होती है ना, सिमिलर वेज में आपको यहाँ पर मतलब कि जो लोकेशन है वो मूव करती हुई नजर आएगी। यहाँ पर आप पीछे देख सकते हो कि जो रेड कलर की लाइन है ना वो पीछे जाती जा रही है क्योंकि लोकेशन हमारी आगे मूव कर रही है। तो इस तरीके से आप मल्टीपल स्पॉट्स पे भी इस लोकेशन को घुमा सकते हो। यहाँ पर हम स्टॉप कर देते हैं इस रूट को, तो ये हम स्टॉप कर देते हैं, हमारा रूट है वो स्टॉप हो चुका है। साथ ही साथ जो दूसरी है वो हमारी जॉयस्टिक मोड है। जॉयस्टिक मोड से भी आप अपनी लोकेशन को कंट्रोल कर सकते हो। यहाँ पर है ना आपको काफ़ी सारे मल्टीपल ऑप्शन मिल जाते हैं, बट मेनली जो लोकेशन स्पूफ है ना वो काफ़ी बढ़िया तरीके से वर्क करती है। मैंने आपको दोनों तरीके से दिखा दिया है कि हम जो हमारा ऐप है उसके अंदर जैसे जैसे मूव कर रहे हैं वैसे वैसे हमारी लाइव लोकेशन मतलब कि चेंज हो रही है जो गूगल मैप्स पे आपको शो करती है। तो इस तरीके से आप अपनी जो लाइव लोकेशन है ना उसको बिल्कुल अच्छे तरीके से स्पूफ कर सकते हो बिना किसी इश्यू के, और काफ़ी परफेक्टली वर्क करती है। मैंने आपको सारे सारे तरीके बता दिए हैं और उसके अंदर कुछ बेसिक फीचर्स वगैरह आपको देखने को मिल जाते हैं, वो आप चेकआउट कर सकते हो। तो जो एप्लीकेशन है wootechy iMoveGo, इसका आपको जो डाउनलोड लिंक है ना वो डिस्क्रिप्शन और साथ ही साथ पिन कमेंट दोनों में मिल जाएगा। आप कहीं से भी मतलब कि डाउनलोड कर सकते हो, काफी बढ़िया एप्लीकेशन है। सो ये थी एक सिंपल सी शॉर्ट वीडियो। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी, और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियोज इन फ्यूचर में आपके लिए लेके आता रहूँ।